नमस्कार दोस्तों, मैं यश गौतम, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको टीडीएस रेट के बारे में बताने वाला हूं, जो कि फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस और असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस के लिए है। और कुछ सेक्शन हमारे ऐसे हैं टीडीएस के जो कि नए आए हैं, तो वो कौन-कौन से सेक्शन है मैं आपको इस वीडियो के आगे बताऊंगा, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। और यदि आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोज़ के लिए। और यदि आप इस चार्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इस चार्ट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो सेक्शन है वो है 192, तो ये है पेमेंट ऑफ सैलरी, ठीक है। लेकिन जो पेमेंट ऑफ सैलरी का जो सेक्शन है 192, तो इसमें हमारा कट ऑफ है इनकम टैक्स स्लैब रेट के अकॉर्डिंग, यानी कि इस पे जो टीडीएस डिडक्ट होता है वो होता है as per income tax slab rate के अकॉर्डिंग। जैसे कि आपको पता होगा या मैं आपको बता दूं, हमारे दो स्लैब रेट हैं, न्यू स्लैब रेट और ओल्ड स्लैब रेट, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग हमारा टीडीएस डिडक्ट किया जाता है किसमें, 192 सेक्शन में, पेमेंट ऑफ सैलरी में। अब इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 192A, इसमें है ईपीएफ प्रीमेच्योर विड्रॉल, यानी कि आप ईपीएफ को विड्रॉल करते हैं तो इसकी कट ऑफ है पचास हज़ार रुपये। यदि आप ईपीएफ को पचास हज़ार या पचास हज़ार से अधिक निकालते हैं तो उस पर टेन परसेंट टीडीएस डिडक्ट होता है, यानी कि दस परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 193, ये है इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज़, जिसमें कि इसकी कट ऑफ है पच्चीस सौ रुपये। यदि आप पच्चीस सौ रुपये या पच्चीस सौ से अधिक इंटरेस्ट बनता है किस पर, सिक्योरिटीज़ पर, तो टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 डिविडेंड्स, इसमें जो कट ऑफ है वो है पाँच हज़ार रुपये। पाँच हज़ार रुपये पर दस परसेंट टीडीएस कटता है, यानी कि पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से अधिक डिविडेंड होने पर दस परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194A, तो इसमें interest from bank deposit, post office deposit, banking co society deposit. तो ये सीनियर सिटीजन के लिए पचास हज़ार रुपये यदि इंटरेस्ट बनता है या उससे अधिक बनता है, यानी कि पचास हज़ार या उससे अधिक, तो दस परसेंट टीडीएस कटता है। यदि आप एफडी कराते हैं बैंक में, पोस्ट ऑफिस में या बैंकिंग को सोसाइटी में, और यदि आपकी एफडी का इंटरेस्ट पचास हज़ार या पचास हज़ार से अधिक बनता है, किसके लिए, सीनियर सिटीजन के लिए। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ सीनियर सिटीजन के लिए। सीनियर सिटीजन कौन होते हैं, जिनकी आयु साठ साल से ऊपर है, वो हमारे सीनियर सिटीजन होते हैं। इसके बाद मैं बात करता हूँ नॉन सीनियर सिटीजन के लिए। तो यदि नॉन सीनियर सिटीजन ने बैंक एफडी कराई हुई है या पोस्ट ऑफिस एफडी है, बैंकिंग को सोसाइटी डिपॉजिट है, और यदि उसका इंटरेस्ट चालीस हज़ार या चालीस हज़ार से अधिक बनता है तो उस पर भी टेन परसेंट टीडीएस कटता है।
ठीक है, इसमें दस हज़ार रुपये जो सीनियर सिटीजन है इनके लिए एक्स्ट्रा बढ़ा दिए, यानी कि नॉन सीनियर सिटीजन के लिए जिनकी आयु साठ साल से कम है। अब उसके बाद interest other than interest on securities other than bank deposit, post office deposit, banking co society deposit, यानी कि इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज का सेक्शन है हमारा 193। ठीक है, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज की पच्चीस सौ रुपये पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। ठीक है, जो कट ऑफ थी पच्चीस सौ रुपये की थी। फिर उसके बाद हमारी एफडी वाली यहाँ पर आ गई, यानी कि इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज को छोड़कर और एफडी को छोड़कर जो इंटरेस्ट बनता है उसकी कट ऑफ है पाँच हज़ार रुपये, पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से अधिक होने पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा सेक्शन है वो है one ninety four B, income from lotteries, winnings, card games, crosswords, puzzles and other games of any type, यानी कि किसी भी टाइप का गेम हो यदि आप उससे जीतते हैं और यदि अमाउंट दस हज़ार या दस हज़ार से अधिक है तो तीस परसेंट टीडीएस कटता है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है वन नाइन्टी फोर बी ए, जो कि हमारा एक न्यू सेक्शन है। ये है इनकम फ्रॉम ऑनलाइन गेम्स। यदि आप कोई ऑनलाइन गेम्स खेलते हैं और उसमें आपको इनकम होती है तो इसकी कट ऑफ की कोई लिमिट नहीं है। ठीक है, इसकी कट ऑफ की कोई लिमिट नहीं है, जितनी भी अमाउंट होगी उस पर तीस परसेंट टीडीएस डिडक्ट होगा। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four B B, income from horse race winnings. ठीक है, ये भी हमारा न्यू सेक्शन है जिसमें कि इसकी कट ऑफ है दस हज़ार रुपये और इस पर तीस परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four C, contractor single या ईयरली। ठीक है, तो सिंगल ट्रांजैक्शन या तो तीस हज़ार रुपये हो या पूरे साल में एक लाख रुपए हो, एग्रीगेट ट्रांजैक्शंस में यदि इंडिविजुअल या एचयूएफ है तो एक परसेंट टीडीएस कटेगा, यदि अदर देन इंडिविजुअल और एचयूएफ है तो टू परसेंट टीडीएस कटता है। ठीक है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, यदि सिंगल बिल तीस हजार रुपये का है तो भी टीडीएस कटेगा, या तीस हजार से कम के बिल है और वो एक लाख या एक लाख से अधिक है पूरे साल में तो भी टीडीएस कटेगा। इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए एक परसेंट, अदर देन इंडिविजुअल के लिए टू परसेंट। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four D, insurance commission. Domestic companies की जो कट ऑफ है वो है पंद्रह हज़ार, इस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अदर देन कंपनीज के लिए पंद्रह हज़ार ही कट ऑफ है, लेकिन उस पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four D A, life insurance policy. इसकी कट ऑफ है एक लाख रुपए, एक लाख रुपए पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। यानी कि आपने कोई एलआईसी कराई और वो मेच्योर होने के बाद उसकी अमाउंट एक लाख या एक लाख से अधिक है तो फाइव परसेंट टीडीएस कटेगा। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four E E payment of amount standing to the credit of a person under national saving scheme, यानी कि एनएसएस। इसकी कट ऑफ है पच्चीस सौ रुपये और इस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four F payment for the repurchase of the unit by Unit Trust of India UTI और ए म्यूचुअल फंड। यानी कि यदि आप कोई म्यूचुअल फंड की यूनिट रीपर्चेज करते हैं तो उस पर भी टीडीएस कटता है। इसकी कोई लिमिट नहीं है, इसकी कोई कट ऑफ नहीं है, इस पर ट्वेंटी परसेंट टीडीएस कटेगा। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है वन नाइन्टी फोर जी, ये है commission on sale of lottery tickets. इसकी कट ऑफ है पंद्रह हज़ार रुपये और इस पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four H commission और ब्रोकरेज, इसकी भी कट ऑफ है पंद्रह हज़ार रुपये और इस पर भी फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद है नेक्स्ट हमारा section one ninety four I rent of land, building और फर्नीचर की कट ऑफ है दो लाख चालीस हज़ार रुपये। ठीक है, यदि आप रेंट पे लेते हैं लैंड को, बिल्डिंग को या फर्नीचर को, यदि उसकी अमाउंट दो लाख चालीस हज़ार रुपये है या उससे अधिक है तो उस पर टेन परसेंट टीडीएस कटेगा। ठीक है, और rent of plant and machinery, यदि आप रेंट पर लेते हैं प्लांट एंड मशीनरी को और उसकी अमाउंट दो लाख चालीस हज़ार रुपये या इससे अधिक है तो भी हमारा टू परसेंट टीडीएस कटेगा। ठीक है, डिडक्ट होगा। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four I A payment in consideration of transfer of certain immovable property other than agriculture land. Immovable property है, प्रॉपर्टी किसको छोड़कर, एग्रीकल्चर लैंड को। तो यदि प्रॉपर्टी की अमाउंट पचास लाख रुपए है या उससे अधिक है तो एक परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four I B rent payment by an individual और H U F not covered under section one ninety four I. ठीक है, तो ये रेंट की पेमेंट किसके द्वारा, इंडिविजुअल और एच यू एफ के द्वारा। ठीक है, इसमें कवर्ड नहीं है वन नाइन्टी फोर आई। आई कौन सा है, ये वाला रेंट ऑफ लैंड, बिल्डिंग और furniture, rent of plant and machinery, तो ये इसमें कवर्ड नहीं है वन नाइन्टी फोर आई बी में। तो इसकी कट ऑफ है पचास हज़ार रुपये पर मंथ होने पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। किस पर, रेंट पर, इंडिविजुअल और एच यू एफ के लिए। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four I C payment under joint development agreements J D A to individual and H U F. इसकी कोई लिमिट नहीं है और इस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब नेक्स्ट हमारा जो सेक्शन है वो है one ninety four J professional services remuneration fee commission to a director.
ठीक है। प्रोफेशनल सर्विसेज जैसे कि हमारी सीए हो गए, एडवोकेट हो गए, ठीक है, जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर टेक्निकल सर्विसेज की बात नहीं कर रहा हूँ। और इसके अलावा इसमें ऐड हुआ है रेमुनरेशन, किसका, डायरेक्टर का। डायरेक्टर को रेमुनरेशन दिया है, फी दी है या कमीशन दिया है, और इसकी कट ऑफ है तीस हज़ार रुपये। तीस हज़ार या तीस हज़ार से अधिक होने पर टेन परसेंट टीडीएस कटेगा। फिर उसके बाद है टेक्निकल सर्विसेज, टेक्निकल सर्विसेज और कॉल सेंटर, इसकी कट ऑफ है तीस हज़ार रुपये और इस पर टू परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है वन नाइन्टी फोर के। ये हमारा न्यू सेक्शन है, payment of any income for unit of a mutual fund, for example dividend. तो इसकी कोई लिमिट नहीं है और इस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। किस पर? Payment of any income for unit of a mutual fund, जो म्यूचुअल फंड की यूनिट है, ठीक है, उसकी पेमेंट करने पर, एग्जाम्पल डिविडेंड। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four L A, payment in respect of compensation on acquiring certain immovable property. इसकी कट ऑफ है ढाई लाख रुपए और इस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four L B, payment of interest on infrastructure debt fund to non resident. इसकी कोई लिमिट नहीं है और इस पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four M, certain payment by individual H U F not liable to deduct TDS under section one ninety four C, one ninety four H and one ninety four J. पचास लाख रुपए और फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है वन नाइन्टी फोर एन, जो कि हमारा कैश विड्रॉल का सेक्शन है। यदि आप कैश विड्रॉल करते हैं exceeding a certain amount, cooperative society के लिए तीन करोड़ है और अदर्स के लिए एक करोड़ है, ठीक है, इस पर टू परसेंट टीडीएस कटेगा। और cash withdrawal in case person not filing ITR, यदि कोई व्यक्ति आईटीआर फाइलिंग नहीं करता है और वो कैश विड्रॉल करता है बीस लाख से लेकर एक करोड़ तक, तो उस पर भी टू परसेंट टीडीएस कटेगा। और last three years and the original ITR filing due date expired, तो इसकी कट ऑफ है एक करोड़ और उस पर फाइव परसेंट टीडीएस कटेगा। यदि कैश विड्रॉल को लेकर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपका रिप्लाई जरूर दूंगा। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four O, payment for the sale of goods और provisions of services by the e commerce operator through its digital और इलेक्ट्रॉनिक फैकल्टी और प्लेटफॉर्म, यानी कि कोई ई कॉमर्स के द्वारा कोई सेल करता है, सेल की अमाउंट पाँच लाख या पाँच लाख से अधिक है तो उस पर वन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four P, payment of pension और interest to specified senior citizen of age seventy five years और मोर। तो इसमें basic exemptions limit of senior citizen और सुपर सीनियर सिटीजन के लिए है।
नॉर्मल टैक्स स्लैब रेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो नॉर्मल स्लैब रेट के अकॉर्डिंग उसमें जो पेंशन है उस पर टैक्स कैलकुलेट होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 Q payments for the purchase of goods. यदि हम माल खरीदते हैं बिजनेस में और उसकी अमाउंट 50 लाख रुपए है तो उस पर 0.10% TDS कटता है, ठीक है। ये भी हमारा न्यू सेक्शन है जो कि परचेज का सेक्शन है। अब उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा सेक्शन है वो है 194R। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194R prescribed और benefit to a business और प्रोफेशन, इसकी कट ऑफ है बीस हज़ार रुपये, उस पर टेन परसेंट TDS कटता है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194S TDS on the transfer of virtual digital assets specified person, पचास हज़ार रुपये कट ऑफ है और एक परसेंट TDS कटता है। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट सेक्शंस TDS के, और इनमें जो कुछ न्यू सेक्शन आए थे वो भी मैंने आपको बता दिया है। और इसके अलावा आपका कोई क्वेश्चन आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपका रिप्लाई जरूर दूंगा। यदि आप इस चार्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इस चार्ट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।